Hello everyone, welcome to GS Tank. GS Tank में आपका बहुत बहुत स्वागत है और Computer Science के MCQ के इस श्रृंखला में भी आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं MCQ का डेडिकेटेड सेशन। जी हाँ, इस सेशन में हम सिर्फ और सिर्फ MCQ के बारे में चर्चा कर रहे हैं। और पिछले क्लास तक अगर देखा जाए, यानी कि पिछले MCQ तक अगर देखा जाए, तो हमने NCERT का जो चैप्टर 3 है इमर्जिंग ट्रेंड्स, वहां तक हमने MCQ को कंप्लीट कर लिया है। और यहीं अगर थ्योरी के पार्ट की बात करें तो Introduction to Problem Solving ही कंप्लीट हो गया है। तो अगर आपने उन सेशंस को, उन थ्योरी क्लासेस को नहीं देखा है तो आप जाकर उसको Playlist में देख सकते हैं, प्रॉपर Playlist क्रिएट किया हुआ है। और दूसरी बात यह है कि अगर आप उस सेशन को नहीं देखेंगे, यानी जो थ्योरी सेशन है उसको नहीं देखेंगे, तो ये क्वेश्चन बनाने में आपको दिक्कत हो सकता है, क्योंकि क्वेश्चंस कंसेप्चुअल डाले होते हैं। तो जब तक आप कंसेप्ट नहीं पढ़ेंगे सही से, तब तक आपका क्वेश्चन नहीं बनने जा रहा है। तो कंसेप्ट को क्लियर कर लीजिए थ्योरी में जाकर, उसके बाद MCQ देखिए, आपको अच्छे से पूरा समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, तो इससे हम आगे बढ़ें उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और इस चैनल को बिल्कुल से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हर अपडेट टाइम टू टाइम मिलते रहे। और शेयर इसलिए कर दीजिए ताकि जो भी आपके दोस्त हैं, जो भी आपके रिलेटिव्स हैं, वो इस सेशन का फायदा उठा सके, सकें, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, तो बिना टाइम गवाए बढ़ते हैं आज का पहला क्वेश्चन पे। <clears throat> तो जो पहला क्वेश्चन है आज का वो आपके सामने ये है कि computers can not solve problem on their own. सही बात है कि कंप्यूटर तो अपने आप से कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकता है। We must provide clear step by step direction on how to solve the issue. हमें कंप्यूटर को डायरेक्शन प्रोवाइड करना पड़ता है कि कैसे कैसे वो किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो आपको बताना है कि उसी सॉल्विंग टेक्निक को क्या बोलते हैं। और आपके पास जो ऑप्शन है वो है problem solving, problem addressing, problem analysis या प्रॉब्लम पिकिंग। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो आपको ये पता ही होगा कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, Problem Solving. चैप्टर का भी नाम है Introduction to Problem Solving. और इस टेक्निक को भी क्या बोलते हैं, जिस टेक्निक से कंप्यूटर क्लियर और स्टेप बाय स्टेप डायरेक्शन मिलता है, जो हम देते हैं कंप्यूटर को, उसमें वो प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, और उसी टेक्निक को क्या बोलते हैं, Problem Solving. पॉइंट क्लियर है। प्रॉब्लम एड्रेसिंग तो ऐसा कोई टर्म है नहीं, लेकिन हाँ एड्रेस मतलब क्या होता है, उसको देखना, उसको क्या है मतलब उसको फिगर आउट करना, प्रॉब्लम एड्रेसिंग। एनालिसिस मतलब उसका विश्लेषण करना, प्रॉब्लम पिकिंग, ये सब उतना कुछ टर्म नहीं है, अ, अपने तरफ से भी कुछ ऐसा ऑप्शन इसमें ऐड किया गया है, तो घबराना नहीं है। नेक्स्ट।
सेकंड क्वेश्चन कहता है a dash is another way of representing an algorithm, it is considered as non formal language that helps programmer to write algorithm. कहने का मतलब है कि आपको एक ऐसा तरीका के बारे में बताना है, एक ऐसा तरीका के बारे में आपको बताना है जिसके थ्रू एल्गोरिदम को रिप्रेजेंट किया जाता है, और ये जो है सो एक नॉन फॉर्मल लैंग्वेज है जो कि किसी प्रोग्रामर को हेल्प करता है एल्गोरिदम लिखने के लिए। तो बताइए उसको क्या बोलते हैं? flowchart, pseudocode, एल्गोरिदम और ड्राई रन। बताइए इसको बोलते हैं क्या? pseudocode. क्या बोलते हैं इसको? pseudocode. और flowchart क्या होता है? flowchart आपको क्या है? विजुअल रिप्रेजेंटेशन है, visual representation, R E P R लिख देते हैं, आप समझ जाइएगा, ठीक है। विजुअल रिप्रेजेंटेशन। एल्गोरिदम तो पता है कि स्टेप बाय स्टेप प्रोसीड्योर किसी भी प्रॉब्लम को लिखने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। आगे next, process is also called dash, it represents a process, action और सिंगल स्टेप। आपको बताना है कि प्रोसेस को क्या बोलते हैं दूसरा नाम में, मतलब प्रोसेस का दूसरा नाम क्या है जिसका यूज प्रोसेस, एक्शन और एक एक सिंगल स्टेप को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज किया जाता है, उसको क्या बोलते हैं? प्रोसेस का दूसरा नाम क्या है? सिंपली आपको ये बताना है, बाकी तो इसके बारे में लिखा हुआ है। तो इस तरह का क्वेश्चन भी आपको दिखेगा जो कि एक तरह से क्या है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो बताइए प्रोसेस का दूसरा नाम क्या है? तो प्रोसेस का दूसरा नाम क्या है? एक्शन सिंबल, जिसके थ्रू क्या है कि एक्शन लेना है किसी भी चीज पे, तो क्या कहेंगे इसको? एक्शन सिंबल, ठीक है। क्लियर है पॉइंट। टर्मिनेटर किसको बोलते हैं? स्टार्ट स्टॉप को, स्टार्ट स्टॉप उसको क्या बोलते हैं? टर्मिनेटर बोलते हैं, ठीक है। डिसीजन किसको बोलते हैं? जिसमें येस नो हो और ट्रू फॉल्स हो, ठीक है। और इसके लिए बॉक्स कौन सा यूज करते हैं? डायमंड शेप बॉक्स, याद आ रहा है, ठीक है। प्रोसेस में क्या यूज करते हैं? रेक्टेंगुलर बॉक्स। टर्मिनेटर या स्टार्ट स्टॉप में ओवल शेप बॉक्स, और इनपुट आउटपुट में पैरेललोग्राम बॉक्स।
क्लियर है पॉइंट? कहीं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। आगे, A dash is a set of rules or grammar that governs the formulation of statements in the language such as spelling, orders or words, punctuations, etc. आपको बताना है कि किसको कौन सा चीज है जो सेट ऑफ रूल्स या ग्रामर होता है जिसके थ्रू अलग-अलग लैंग्वेजेस का फॉर्मुलेशन होता है, जैसे आपको स्पेलिंग हो गया, ऑर्डर ऑफ वर्ड्स हो गया, पंक्चुएशन हो गया, तो वो किसको बोलते हैं? और आपके पास ऑप्शंस हैं अल्फाबेट्स, सिंटैक्स, कोड और प्रोनाउंसिएशन। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सेट ऑफ रूल्स और ग्रामर, यही कहा गया है ना। वो क्या होता है? वो आपका सिंटैक्स होता है। जो देखते हैं ना कि हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का अपना सिंटैक्स होता है, वही सिंटैक्स क्या होता है? सेट ऑफ रूल्स और ग्रामर होता है। ठीक है, अल्फाबेट तो आपको पता ही है, बताने की जरूरत है नहीं। कोड पता ही है, जो कोडिंग का जो कोड हो गया, और प्रोनाउंसिएशन जो वो बस प्रोनाउंस करते हैं वो हो गया। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सिंटैक्स। ठीक है, next, dash connector to show order of flow between shapes. जैसे कोई भी शेप है, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि आपका एक ओवल शेप है, एक आपका पैरेललोग्राम शेप है, ठीक है, आपका रेक्टेंगल शेप है, मान लीजिए कि डायमंड भी है किसी में, फिर आपका पैरेललोग्राम है और फिर ओवल है। तो आपको बताना है कि वो कौन सा चीज है जो कनेक्टर का काम करता है बिटवीन शेप्स। क्या वो टर्मिनेटर है, क्या वो एक्शन सिंबल है, क्या वो डिसीजन है, या फिर क्या वो एरो है। टर्मिनेटर क्या होता है? स्टार्ट स्टॉप के लिए, उसी का दूसरा नाम है टर्मिनेटर। एक्शन सिंबल प्रोसेस को, decision yes no true false, yes no true false, ठीक है। और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एरो। ठीक है, इसमें क्या वो यूज होता है? एरो। ऐसे ही कनेक्ट किया जाता है ना इसको। कनेक्टर मतलब क्या? कनेक्ट करने वाला। तो कनेक्ट करने वाला क्या है यहाँ पे? एरो है, ऐसे ही होगा ना। तो ये एरो क्या है आपका? यही एरो आपका कनेक्टर है। ठीक है, पॉइंट क्लियर है, आगे बढ़े। Next, An algorithm is defined as a dash procedure designed to perform an operation which will lead to desired result if followed correctly. मतलब एल्गोरिदम को आपको किस तरह से डिफाइन करेंगे, मतलब उसको क्या बोलकर डिफाइन करेंगे, कौन सा ये प्रोसीड्योर है जिसको डिजाइन किया गया है कुछ ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए, जिसके थ्रू आप डिजायर्ड आउटपुट को ले सकते हैं अगर आप उसको सही से फॉलो कर रहे हैं तो। अब आप, आपके पास ऑप्शन है reverse procedure, step by step procedure, random procedure या इनवर्स प्रोसीड्योर। बताइए इसका क्या हो जाएगा आंसर। बात हो रही किसकी, एल्गोरिदम की। एल्गोरिदम क्या होता है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीड्योर है, यानी कि एक एक स्टेप करके आपको चलना है, कुछ भी स्किप बीच में नहीं करना है और जहां तहां नहीं घुस जाना है, यानी कि चल रहे हैं कोई स्टेप में घुस गए कोई स्टेप में नहीं, सॉरी हम्म, तो ये क्या है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीड्योर है। रिवर्स मतलब क्या हो जाएगा, तो उल्टा हो जाएगा, तो ये तो हो ही नहीं सकता है। रैंडम यानी कि कहीं से कहीं जंप नहीं करेगा, इनवर्स भी उल्टा ही होता है तो ये भी नहीं होगा। तो क्या हो जाएगा, स्टेप बाय स्टेप प्रोसीड्योर है क्या, एल्गोरिदम। यानी कि मान लीजिए कि पहले स्टार्ट किए, ठीक है, उसके बाद इनपुट ही देंगे ना, ऐसा तो नहीं है कि पहले इनपुट दे दिए फिर स्टार्ट कर दिए बिना प्रोसेस के आउटपुट कर दिए, कुछ कुछ स्टेप चल रहे हैं, नहीं, आपको स्टेप बाय स्टेप परफॉर्म करना है, ठीक है, क्लियर है point. Next, a good algorithm which is dash receives input and produce output. मतलब वो अच्छा एल्गोरिदम किसको बोलते हैं, जो कि इनपुट रिसीव करता है और आउटपुट प्रोड्यूस करता है। बताइए, precise, unique, finite, all of the above. काफी आसान क्वेश्चन है। वैसे अगर देखा जाए तो आज का क्वेश्चन ज्यादा टफ नहीं है, मॉडरेट लेवल के ही क्वेश्चन है। बस आप कंसेप्ट अगर पढ़े हैं सही से, दोनों वीडियोस अगर आप सही से देखे हैं मेरा Introduction to Problem Solving का, तो ये क्वेश्चन आपको आसानी से बन जाएगा, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर आप नए डायरेक्ट क्वेश्चन कर रहे हैं तो फिर तो प्रॉब्लम होगा ही, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि डायरेक्ट कोई अगर क्वेश्चन करा रहा है तो उसका क्या मतलब है, क्वेश्चन से आप क्या ही कर लेंगे, चार क्वेश्चन आप रट लेंगे, रटने से क्या हो जाएगा, जब तक आप कंसेप्ट पूरा नहीं पढ़ेंगे तब तक कहाँ से हो पाएगा, पॉसिबल ही नहीं है। इसीलिए हम बार बार कहते हैं पूरा कंसेप्ट पढ़िए, कंसेप्ट को क्लियर कीजिए, तब MCQ करिए, आसानी से हो जाएगा, कहीं से कोई दुख दिक्कत तकलीफ नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ बात हो रही है किसकी, गुड एल्गोरिदम की, ठीक है, इसकी गुड एल्गोरिदम में तो उसके क्या होना चाहिए, प्रिसाइज, सही बात है, प्रिसाइजली एकदम होना चाहिए, मतलब डिफिनिट मेमोरी वो यूज करे और प्रिसाइज एकदम सही शेप में वो हो, ठीक है। दूसरा यूनिक, अद्वितीय होना चाहिए, एकदम पूरा यूनिक और फाइनाइट, यानी कि लिमिट तक ही वो अपना स्टेप को रिपीट करे, इनफाइनाइट नहीं करे। तो देखा जाए तो इसका क्या होगा correct answer, all of the above, सारा ऑप्शन आपका सही है।
ठीक है, आगे बढ़े, समझ में आ गया। Next, purpose of using algorithm, क्या पर्पस है, क्या उद्देश्य है एल्गोरिदम को यूज करने का? पहला है कि इंक्रीज द रिलायबिलिटी, दूसरा accuracy of the program, efficiency of obtaining solution, या ऑल ऑफ द एबव। क्या पर्पस है एल्गोरिदम को यूज करने का, बताइए क्या पर्पस है? तो पहला ऑप्शन कहता है कि रिलायबिलिटी बढ़ जाएगा आपका, ऑब्वियस सी बात है, भरोसा बढ़ जाएगा। अगर आप स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि भरोसा आपका बढ़ जाएगा, गलती की चांस कम होगी, एक्यूरेट ज्यादा रहेगा, एक्यूरेसी भी बढ़ेगा, ऑब्वियस सी बात है, और एफिशिएंसी, कार्य क्षमता भी बढ़ेगी इसकी, ऑब्टेनिंग सॉल्यूशन, सॉल्यूशन ऑब्टेन करने की। तो देखा जाए तो इसका सारा ऑप्शन सही है, यानी ऑल ऑफ द एबव इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। पॉइंट क्लियर है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। Next, start end also called dash symbol, it indicates when where the flow starts and end. देखिए ये क्वेश्चन का डिस्कशन अभी बस हम दो से तीन मिनट पहले किए हैं। स्टार्ट एंड को किसको क्या बोला जाता है, वही पूछ रहा है ये क्वेश्चन, ठीक है। स्टार्ट एंड को यानी स्टार्ट स्टॉप बोले, स्टार्ट एंड बोले, उसको क्या कहा जाता है, उसको कौन सा सिंबल है जिस जो कि जो फ्लो है उसके स्टार्ट और एंड को इंडिकेट करता है, ठीक है, वो आपको बताना है। तो वो कौन सा करता है, क्या करता है, तो वो करता है टर्मिनेटर। टर्मिनेटर क्या होता है, स्टार्ट और स्टॉप, उसी को बोलते हैं टर्मिनेटर सिंबल। इसका सिंबल क्या है, ओवल शेप्ड का होता है, ओवल शेप्ड। ये ओवल लगता नहीं बना है, फिर से बना देते हैं। जो ये होता है वो ओवल शेप का होता है, अंडाकार, ठीक है। डिसीजन ये तो पता ही है आपको, डायमंड शेप बॉक्स में होता है, यस नो ट्रू फॉल्स, बार बार हम बता रहे हैं। इनपुट आउटपुट किसमें यूज किया जाता है, पैरेललोग्राम बॉक्स, ठीक है। एरो क्या होता है, एरो कनेक्टर होता है, कनेक्टर जो कि बॉक्सेस को क्या करता है, कनेक्ट करता है। किस तरीके से, ऐसे। ये ध्यान रहे डाउन एरो रहता है, अप एरो नहीं रहता है, ऐसे मत बनाइएगा, ठीक है। ये डाउन एरो होता है। अरे सॉरी एक मिनट, कनेक्टर, ठीक है, क्लियर है ये पॉइंट। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा सही, टर्मिनेटर। ये एरो नहीं होगा करेक्ट आंसर, ये टर्मिनेटर होगा, ठीक है। Next, Choice of dash should be made on the basis of time and space complexity. किस चीज का चॉइस आपको टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से बनाना चाहिए, यही कह रहा है। किस चीज का choice? Flowchart, algorithm, pseudocode, none of the above. बताइए क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? एल्गोरिदम। एल्गोरिदम में किसके किसका कंसेप्ट है? टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, ठीक है। और ये क्या होता है ये सब बहुत अच्छे से आपको बता चुके हैं, ठीक है। flowchart क्या है? Visual representation, visual representation, R E P R representation, ठीक है। pseudocode क्या है? नॉन फॉर्मल लैंग्वेज में यूज किया जाता है जो कि प्रोग्रामर आसानी से समझ जाता है और फिर एल्गोरिदम लिखता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आंसर इसका? एल्गोरिदम, जो कि स्टेप बाय स्टेप प्रोसीड्योर है और उसी एल्गोरिदम को हम पिक करते हैं जो कि ज्यादा इफिशियंट है, टाइम सेविंग है और स्पेस सेविंग भी है, ठीक है। पॉइंट क्लियर है, आगे बढ़े। Next, a program written in high level language is called. कोई भी प्रोग्राम हो जो जिसको हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा जाता है उसको क्या बोलते हैं बताइए? उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है सोर्स कोड। क्या बोला जाता है? Source code. ये बात कल मैंने आपको बताया था। जो कोई भी प्रोग्राम जिसको हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा जाता है उसको बोलते हैं क्या? Source code. पॉइंट क्लियर है? मशीन लैंग्वेज क्या होता है? लो लेवल लैंग्वेज को ही मशीन लैंग्वेज बोलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शंस आपको एलिमिनेट करना आना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऑप्शन एलिमिनेट कर पाएंगे तो अगर आपको आंसर नहीं भी पता है, थोड़ा भी कॉमन सेंस लगाएंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। ये काफी सिंपल क्वेश्चन है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, क्योंकि सिंपल सा डेफिनेशन लिखा हुआ है। अब डेफिनेशन आप पढ़ेंगे तभी तो पता चलेगा कि होता ये क्या है, ठीक है। Next, There can be dash approach to solve a problem and hence we can have more than one algorithm for particular problem. मतलब आपको अप्रोच पता है कितना अप्रोच हो सकता है। देयर कैन बी कितना approach, how many approach to solve a problem. किसी भी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए कितना अप्रोच होना चाहिए, और इससे क्या पता चलता है कि we can have more than one algorithm for particular problem. बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। तो इसके लिए देखिए एक अप्रोच तो नहीं हो सकता है, अगर एक अप्रोच होगा तो फिर प्रॉब्लम सोल्व हो पाएगा सही से? नहीं हो पाएगा, कट गया। नो अप्रोच, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है कि प्रॉब्लम सोल्व के लिए कोई अप्रोच ही ना हो। तो मोर देन वन अप्रोच, बहुत सारा अप्रोच हो सकता है, ऐसा नहीं कि एगो दो अप्रोच है, बहुत सारा अप्रोच हो सकता है, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। ठीक है, पॉइंट क्लियर है, आगे बढ़े। Next, programs written using dash are directly understood by computer hardware but they are difficult to deal with and comprehend by humans. Simply कहने का मतलब है कि वैसा कौन सा भाषा जो है कंप्यूटर समझता है, सिंपली मतलब कौन से भाषा में प्रोग्राम अगर लिखा जाता है तो कंप्यूटर उसको समझता है, और लेकिन ह्यूमन को समझने में बहुत तकलीफ उसको होता है, यही कह रहा है क्वेश्चन। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है, बहुत बार डिस्कस भी कर चुके हैं। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Binary digit, bit, binary digit क्या होता है? जीरो और वन, बहुत बार बता दिए। कंप्यूटर कौन सा भाषा समझता है? जीरो और वन का भाषा समझता है कंप्यूटर। ठीक है, एक मिनट, कंप्यूटर कौन सा भाषा समझता है? जीरो और वन का भाषा। ठीक है, बाइनरी डिजिट को शॉर्ट में क्या लिखते हैं? बिट, बी आई टी। ठीक है, हाई लेवल लैंग्वेज का एग्जांपल क्या हो जाएगा? C, C plus plus, Java, Python, ये सब किसका एग्जांपल है? हाई लेवल लैंग्वेज का। ये सब आप ध्यान में रखेंगे।
हम आपको बार बार कहते हैं कोई भी क्वेश्चन को आसान या भारी वारी मत समझिए, हर क्वेश्चन को सेम ट्रीट करिए, क्योंकि हो सकता है कि आपको अच्छा हार्ड हार्ड क्वेश्चन आ रहा है और इजी क्वेश्चन ही आपको फंसा दे, तो ऐसा नहीं करना है। हर क्वेश्चन का वैल्यू इज्जत करना है, कहने का मतलब है कि सही से ट्रीट करना है, ठीक है। ये fourth generation language, fifth generation language है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Binary digit. आगे बढ़े, next, the basic idea of solving a complex problem by decomposition is to dash. मतलब आपको सिंपली क्या करना है कि कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए डिकम्पोजिशन का यूज किया जाता है, तो वो होता क्या है, उसमें होता क्या है डिकम्पोजिशन में? तो डिकम्पोज होता है, ब्रेक डाउन होता है, complex problem into smaller sub problem, या फिर ऑल ऑफ द अबव। बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर? ऑब्वियस सी बात है कि डिकम्पोजिशन का प्रोसेस हो रहा है तो डिकम्पोज होगा। डिकम्पोज मतलब क्या होता है? ब्रेक डाउन, तो ये भी सही है। और ब्रेक डाउन में क्या होता है कि कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को छोटा-छोटा प्रॉब्लम में तोड़ दिया जाता है। तो देखा जाए तो इसका तीनों ऑप्शन सही है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ द अबव, सारा ऑप्शन करेक्ट है इसका, ठीक है। आगे बढ़े, next, algorithms have a definite dash and a definite dash and a finite number of steps. बताना है कि किसी भी एल्गोरिथम के पास डेफिनिट क्या होता है और फाइनाइट नंबर ऑफ स्टेप्स है क्या। ऑप्शन है middle and end, beginning and end, beginning and middle, end and middle. बताइए, ये तो कॉमन सेंस वाली बात है। जो क्वेश्चन है वो कुछ ज्यादा कोई भारी भरकम कंसेप्चुअल तो नहीं है, ये तो सिंपल क्वेश्चन है। कहा क्या रहा है कि एल्गोरिथम हैव डेफिनेट क्या, डेफिनेट बिगिनिंग होगा, मतलब डेफिनेट एक शुरुआत होगा, क्योंकि उसका शुरुआत क्या हो जाएगा, डेफिनेट होगा, एंड डेफिनेट एंड। अगर डेफिनेट एंड नहीं होगा तो क्या होगा, चलता चला जाएगा, कोई रुकेगा ही नहीं, वो लगातार चलता चला जाएगा। तो जो आप फाइनाइटनेस सुनते हैं ना, वो यही है, डेफिनेट एंड है, ठीक है। मिडिल एंड एंड एल्गोरिथम तो बीच में से लिखना स्टार्ट नहीं होगा और बीच में जाके भी खत्म नहीं हो जाएगा, तो ये दोनों तो ऑप्शन चला ही गया। ये तो उल्टा दिया हुआ है कि एंड एंड मिडिल, तो ये तो होगा ही नहीं, तो क्या हो जाएगा, बिगिनिंग एंड एंड। आगे बढ़े, कुछ कुछ क्वेश्चन इसमें ऐसे भी डाले हुए हैं जो बस आपको थिंकिंग स्किल पे करना है क्वेश्चंस को, ठीक है, बस आपको सोचना है कि उसमें करना क्या है। अगला क्वेश्चन है कि dash is a process of identifying a problem, developing an algorithm for the identified problem and finally implementing the algorithm to develop a computer program. Simply कहने का ये मतलब है कि वो क्या प्रोसेस है, मतलब आपको प्रोसेस का नाम बताना है जिसको प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने का यूज किया जाता है, कोई भी एल्गोरिदम को डेवलप करने के लिए यूज किया जाता है, वो किस चीज के लिए, प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने के लिए ही, और फाइनली इंप्लीमेंट किसको किया जाता है, एल्गोरिदम को, टू डेवलप कंप्यूटर प्रोग्राम। तो उस प्रोसेस का नाम बताना है। और हम आपको बता दें कि ये ऐसा क्वेश्चन हमारा पहले डिस्कस हो चुका है, इस सेशन के स्टार्टिंग में ही डिस्कस हो चुका है, बस इसमें लैंग्वेज का थोड़ा सा चेंज है और कुछ नहीं। और हम ऐसा क्वेश्चन इसलिए डाले हैं लैंग्वेज चेंज करके क्योंकि एग्जामिनर आपको घुमाएगा लैंग्वेज पे, और अगर आप घूम गए बात खत्म वहीं पे आपका। तो इसलिए कंसेप्ट तो डेवलप करिए ही, साथ ही साथ जो आपका लिखा हुआ है, जो लैंग्वेज है, उस पर भी कमांड करिए, क्योंकि हो सकता है वो क्वेश्चन आपको आ रहा है लेकिन लैंग्वेज आप नहीं समझ पा रहे हैं, इसलिए आपका क्वेश्चन वो गलत हो रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, Problem solving हो जाएगा। अब इसको डिस्कस भी हम किए हैं, ठीक है। Problem solving, एड्रेसिंग नहीं होगा, एनालिसिस, एनालिसिस कैसे होगा, प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाई करने का प्रोसेस को एनालिसिस थोड़े कहते हैं। आइडेंटिफायर, ये क्वेश्चन आप, ये ऑप्शन आपको घुमा सकता है, ये अपना मन से डाला हुआ ऑप्शन है प्रॉब्लम आइडेंटिफायर, क्योंकि हो सकता है कि लोग आइडेंटिफाइंग देख के आइडेंटिफायर मार देंगे, लेकिन नहीं, गलत है ये। Problem solving is the right answer, ठीक है, बात समझ में आ गया। इसलिए बोलते हैं लैंग्वेज पे आप कमांड डालिए, बेटर रहेगा, ठीक है। Next, what are different types of testing. Testing के टाइप को बताना है आपको। तो टेस्टिंग के कितने टाइप्स हैं? वैसे अगर देखा जाए तो टेस्टिंग बहुत टाइप्स के होते हैं। कंपोनेंट होते हैं, इंटीग्रेशन भी होते हैं, सिस्टम टेस्टिंग होते हैं, एक्सेप्टेंस टेस्टिंग होते हैं। यहाँ तो देखा जाए तो सिंपली से ऑल the above सही आंसर हो जाएगा क्योंकि सारे टेस्टिंग होते हैं। इसके अलावा आपको वो स्मोक टेस्टिंग भी होता है, smoke, smoke testing, sanity testing, S A N I T Y sanity testing, regression testing, ठीक है, यूनिट टेस्टिंग, बहुत सारा टेस्टिंग होता है। जब हम लोग सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल पढ़ेंगे ना, उसमें ये सब देखेंगे, ठीक है। एस डी एल सी जिसको बोलते हैं, एस डी एल सी, वो शायद सिलेबस में नहीं है लेकिन फिर भी हम बता देंगे, कहीं क्वेश्चन पूछ ले, ठीक है। Next, the developed program needs to pass different parameters dash. The program needs to fulfill the user's requirement. It must respond to the in the anticipated amount of time. Simply कहने का मतलब है कि जो डेवलप किया हुआ प्रोग्राम है उसको कौन सा पैरामीटर से पास कराना पड़ता है।
मतलब सिंपली कहें तो कौन सा पैरामीटर से पास कराने की जरूरत है, और इस चीज को करने के बाद प्रोग्राम में क्या होता है कि उसको एकदम यूजर का जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आपको करना होता है। ठीक है, तो वही आपको बताना है कि क्या करना पड़ता है, कौन सा पैरामीटर है वो, वही बताना है आपको। तो ऑप्शन पे आते हैं, ऑप्शन एलिमिनेट करना तो हमको सिखाते ही हैं, फिर सिखा रहे हैं। मेथड, मेथड मतलब क्या होता है? तरीका। तो पैरामीटर कोई तरीका है? नहीं है। एरर, ये तो गलती हो गया। तो यूजर रिक्वायरमेंट में गलती थोड़ा है कि यूजर तो आपसे मांगेगा कि नहीं कुछ हमको एरर दे दो, कभी नहीं मांगेगा। तो उसमें क्या होता है? टेस्टिंग होता है। टेस्टिंग में क्या होता है कि अगर कोई भी कोड लिखा हुआ रहेगा उसमें आपको एरर फाइंड करना है, डिबगिंग जिसको बोलते हैं, डिबग करना है, उसमें का प्रॉब्लम निकाल के उसको फिक्स करना है, डिबगिंग। ठीक है, पॉइंट क्लियर है, समझ में आ गया? ऑप्शन कैसे एलिमिनेट करना है समझ में आ गया। Next, why do we need an algorithm? Question अच्छा है कि हम लोग को एल्गोरिदम की जरूरत क्यों पड़ती है, why do we need algorithm. इसका एक सेपरेट हम टॉपिक ही पढ़ाए हैं आपको, उम्मीद करते हैं कि आप इसका आंसर सही देंगे। Accuracy, minimised mistakes, best possible solution, all of the above. बताइए क्या हो जाएगा? एल्गोरिदम की जरूरत हमें एक्यूरेसी के लिए पड़ती है, ऑब्वियस सी बात है कि एक्यूरेट होना चाहिए। मिनिमाइज्ड मिस्टेक, जो जितने भी मिस्टेक्स है, उस, जो भी मिस्टेक्स होने वाले हैं उसको मिनिमाइज कर देगा, यानी बहुत कम चांस है कि मिस्टेक हो। क्यों? क्योंकि एल्गोरिदम एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस, आप एक एक स्टेप को एनालाइज करते चल रहे हैं। पॉइंट क्लियर है? बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन, ऑब्वियस सी बात है कि आपको सबसे अच्छा सॉल्यूशन मिलेगा जब आप एक एक चीजों को बारीकियों से देखेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन मिलेगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा सही इसका? ऑल ऑफ द अबव। समझ में आ गया पॉइंट्स क्या क्या है, यानी कि सारा ऑप्शन इसका सही है। Next, dash is a visual representation of an algorithm. किसी भी एल्गोरिदम को विजुअली रिप्रेजेंट करना है, विजुअली करने का क्या मतलब है? किसी बॉक्स शेप डायमंड के माध्यम से। अब तो समझ में आ ही गया होगा, लेकिन अगर अब भी समझ में नहीं आया तो फिर दिक्कत वाली बात है, ठीक है ना। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। क्या हो जाएगा? flowchart. pseudocode क्या होता है ऑलरेडी हम एक्सप्लेन कर दिए हैं। एल्गोरिदम क्या होता है बहुत बार एक्सप्लेन कर दिए हैं। कोडिंग क्या होता है इसे भी एक्सप्लेन हम कर चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है।
कोडिंग में क्या होता है कि जब आपका कंपैरिजन फिनिश हो जाता है, आप किसी एक को, यानी कि किसी एक एल्गोरिदम को आप जब पिक कर लेते हैं, उसके बाद क्या किया जाता है, कोडिंग किया जाता है। और कोडिंग किसमें किया जाता है आज के डेट में? हाई लेवल लैंग्वेज में। लो लेवल का जमाना है नहीं, हाई लेवल। एग्जाम्पल क्या है, तुरंत अभी बताए हैं, सी, सी प्लस प्लस, जावा, ठीक है, पाइथन, और भी बहुत है, सी शार्प, रूबी सब है, लेकिन वो सब बताते आपको नहीं है क्योंकि वो आपको सब जानना उतना है नहीं, तो इसलिए हम ई टी सी लगा देते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, flowchart. ये सब डायग्राम हम आज ही कितना बार एक्सप्लेन कर चुके हैं, तो आप ये सबको ध्यान में रखेंगे। और इसको किससे कनेक्ट किया जाता है, कनेक्टर से, जिसको एरो बोलते हो, भी डाउन एरो, ये भी ध्यान में आप रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट, a flowchart is a diagram made up of. Flowchart का जो डायग्राम है, flowchart जो डायग्राम है वो किसका बना हुआ होता है? ऑप्शन है boxes, diamonds, shapes, all of the above. बताइए, ये तो आप बता ही देंगे, अब तो ब-, बच्चा वाला एक क्वेश्चन हो गया। बॉक्सेस में क्या हो जाएगा आपका, एक आपका रेक्टेंगुलर बॉक्स हो जाएगा, आपका एक डायमंड शेप का बॉक्स हो जाएगा, और पैरेललोग्राम हो जाएगा, और ओवल हो जाएगा। अब ये सब क्या है आपको पता है, बॉक्सेस तो होंगे, डायमंड भी दिख रहे हैं, डायमंड भी होंगे, और शेप भी हैं। तो क्या हो जाएगा इसका answer, all of the above. ठीक है, समझ में आ गया। इसको यूज किस लिए किया जाता है, रेक्टेंगुलर को प्रोसेस के लिए, इसको इनपुट आउटपुट के लिए, इसको डिसीजन के लिए, और इसको स्टार्ट स्टॉप के लिए या फिर स्टार्ट एंड के लिए। बात एक ही है। ठीक है, समझ में आ गया बात। आगे बढ़े, next, process is also called dash, it represents process. लगता है ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, लगता है ये क्वेश्चन रिपीट हो गया। प्रोसेस इज आल्सो कॉल्ड क्या, प्रोसेस का दूसरा नाम क्या है, एक्शन सिंबल, हम बता चुके हैं इसको, और ये सब हम बता भी दिए हैं, फिर बता दें क्या। टर्मिनेटर क्या है, स्टार्ट और स्टॉप, सिंबल, ओवल शेप, अभी जस्ट बताए हैं, डिसीजन, इनपुट आउटपुट। ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, action symbol. Next, word pseudo code means, आपको हम बताए हैं कि pseudocode जो, इसका मतलब क्या होता है, इसको दो पार्ट में तोड़ना है। इसका मतलब तो कोड होता है, बाकी बताइए कोड का मतलब तो कोड ही होगा ना, लेकिन मेन चीज इस साइड में है, इसको आपको बताना है। स्यूडो मतलब क्या होता है, अनरियल, अनरियल मतलब नॉट रियल।
नॉट रियल। तो ऑप्शन कहीं दिख रहा है? हाँ दिख रहा है, नॉट रियल कोड। उसको क्या बोलते हैं? pseudocode बोलते हैं। और pseudocode में प्रोग्रामर क्यों लिखता है? ताकि उसको आसानी से पूरा चीज समझ में आ जाए, तो वो जब कोडिंग करे, जो हाई लेवल लैंग्वेज है उसमें जब कोडिंग करे तो काफी कम मिस्टेक का गुंजाइश हो। ठीक है, काफी कम मिस्टेक का गुंजाइश रहे, मिस्टेक न के बराबर हो। रियल कोड नहीं, टेम्पररी तो अस्थाई अस्थाई सब कुछ होता ही नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नॉट रियल कोड। ठीक है, next, algorithm can be dash on the basis of the amount of processing time and they need to run the amount of memory that is needed to execute the time. इसमें कंसेप्ट किस चीज का है? The amount of processing they need to run, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। याद आ रहा है? टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, ज्यादा कुछ इधर कुछ आ गया है, एक मिनट। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आप लिख लीजिएगा, थोड़ा सा लिखने में दिक्कत होता है। And amount of memory needed to execute program, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी। ठीक है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी। इसमें क्या होता है? एल्गोरिथम को कंपेयर किया जाता है, सही बात है। एनालिसिस भी उसका किया जाता है, ये भी सही बात है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Both A and B is the correct answer. Point clear है? उम्मीद करते हैं कुछ प्रॉब्लम इसमें आपको नहीं हुआ होगा, हम सब कुछ एक्सप्लेन आपको कर दिए हैं। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन आज का, dash making involves selection of one of the alternative based on outcome of condition. Dash making involves selection of one of the alternative based on outcome of condition. आपको सिंपली इसमें ये बताना है कि वो कौन सा चीज है जो किसी भी चीज के सिलेक्शन में इन्वॉल्व होता है। अल्टरनेटिव मतलब किसी भी चीज के सिलेक्शन में इन्वॉल्व होता है, यानी कि सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे बात किसकी हो रही है, हम हिंट आपको देते हैं, ट्रू फॉल्स, यानी कि आपको सिलेक्ट करना है अल्टरनेटिव, यानी कुछ ऑप्शन आपको दिया हुआ है, आपको उसमें से सिलेक्ट करना है। ट्रू फॉल्स हो गया, येस नो हो गया, याद कुछ आ रहा है? इसके लिए डायग्राम कौन सा यूज किया जाता है सो भी हम बता देते हैं आपको। डायमंड शेप, डायमंड लगता ठीक से नहीं बना, डायमंड शेप ये क्या है? डायमंड शेप है। अब भी अगर आपको आंसर नहीं याद आ रहा है तो फिर दिक्कत वाली बात है। डायमंड शेप।
क्या है आंसर? डिसीजन। समझ में आया? एरो क्या होता है? कनेक्टर होता है। कैसे कनेक्ट होता है? डाउन एरो से कनेक्ट होता है, ये आप ध्यान में रखेंगे। एक्शन सिंबल पता ही है किसको बोलते हैं, प्रोसेस को बोलते हैं। और रिप्रेजेंट इसको कैसे करते हैं? रेक्टेंगुलर बॉक्स से। टर्मिनेटर मतलब स्टार्ट स्टॉप, कितना बार बता दिए, ओवल शेप, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डिसीजन हो जाएगा। आई होप कि आपको ये सभी चीजें अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो आज हम सेशन को यहीं तक रखेंगे। आपको ये कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, और यदि अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell icon को भी प्रेस कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए वीडियो को। और आप लोगों के कहने पे कल क्लास आ रहा है, यानी कि कल का जो हमारा थ्योरी क्लास होगा वो पाइथन का होगा, ठीक है। क्योंकि पहले मैंने सोचा था कि कंप्यूटर नेटवर्किंग पे करते हैं, लेकिन कुछ लोग बोल रहे हैं कि पाइथन पहले पढ़ाने के लिए, इसलिए हम पहले पाइथन पढ़ाएंगे, ठीक है। ठीक है, फिर मिलते हैं कल के थ्योरी क्लास में। तब तक के लिए thank you so much, bye bye, take care.